स्वागत है आप सभी का LEARNOLOGY में। जैसा कि आप सभी को पता है, हमारी एक सीरीज चल रही है जानिए भारत के राज्यों को। उसी क्रम में आज बारी है गोवा राज्य की। गोवा नाम सुनकर आप लोगों को घूमने का मन कर रहा होगा, लेकिन हमें घूमना नहीं है, हमें पढ़ाई करनी है। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। कुछ महत्वपूर्ण एवं परीक्षा उपयोगी जानकारी। गोवा की राजधानी पणजी है और यहाँ की आधिकारिक भाषा कोंकणी है। तीस मई उन्नीस सौ सत्तासी को गोवा एक पूर्ण राज्य बना। गोवा की सीमा उत्तर में महाराष्ट्र, दक्षिण और पूर्व में कर्नाटक, पश्चिम में अरब सागर से लगती है। गोवा कोंकण क्षेत्र है। तीन तटीय क्षेत्र हैं, कोंकण, मालाबार और कन्नड़। क्षेत्रफल की दृष्टि से गोवा भारत का सबसे छोटा राज्य है और जनसंख्या की दृष्टि से चौथा सबसे छोटा राज्य है। सबसे बड़ी बात, गोवा का प्रति व्यक्ति आय भारत में सबसे ज़्यादा है। गोवा एच डी I में भारत में तीसरे स्थान पर है। आपको शायद पता ना हो कि गोवा दो बार स्वतंत्रता दिवस मनाता है, एक अगस्त पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के लिए और एक उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ इकसठ को पुर्तगालियों से आज़ादी के उपलक्ष्य में। गोवा में दो जिले हैं, उत्तरी गोवा, दक्षिणी गोवा। उत्तरी गोवा को पणजी और दक्षिणी गोवा को मडगांव कहते हैं। यहाँ के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हैं और राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्लई हैं। गोवा में एक सदनीय व्यवस्था है। यहाँ विधानसभा की संख्या चालीस है और इस समय यहाँ बीजेपी की सरकार है। संसद में गोवा का प्रतिनिधित्व लोकसभा में दो और राज्यसभा में एक सांसद है। यहाँ के कुछ important wild life and bird sanctuaries हैं, जो कि कोटी गांव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और सलीम अली बर्ड सेंचुरी, दोनों इम्पोर्टेंट हैं परीक्षा के लिहाज से। आप ज़रूर इन्हें याद करिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिए। धन्यवाद। जल्द ही हाजिर होंगे अगली वीडियो लेके अगले राज्य के साथ।